तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, अगर आप अपने ओप्पो के फ़ोन में double tap to turn off screen setting को इनेबल करना चाहते हैं तो आप कैसे इनेबल करेंगे। अपने ओप्पो के फ़ोन में double tap to turn on screen को कैसे इनेबल करेंगे। जैसे आपका मोबाइल फ़ोन लॉक होता है, जैसे हम यहाँ पर अपना मोबाइल फ़ोन लॉक करेंगे, लॉक करने के बाद हम जैसे हम यहाँ पर double tap करते हैं तो हमारा यहाँ पर स्क्रीन देख सकते हैं इनेबल हो चुका है, यानी कि ऑन हो चुका है। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर double tap आप कैसे ऑन करेंगे आप अपने ओप्पो के फ़ोन में। तो सबसे पहले हम अपने मोबाइल फ़ोन को यहाँ पर अनलॉक करेंगे। तो कैसे आप ऑन करेंगे, इसके लिए आपको करना क्या होगा, सेटिंग आपको ओपन करना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। जैसे आप यहाँ पर सेटिंग ओपन करेंगे, आपका सेटिंग इस तरह से ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर नीचे आना होगा। जैसे आप यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा, स्मार्ट देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्मार्ट। आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद आपके सामने इस तरह का ये सेटिंग निकल कर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर गेस्चर एंड मोशन सेटिंग, आप देख सकते हैं ये वो सेटिंग है। आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का ये सेटिंग निकल कर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा स्क्रीन ऑफ गेस्चर, आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले आप इसको क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं double tap to turn on screen, देख सकते हैं। तो इस सेटिंग को यहाँ पर आपको इनेबल कर देना है। अगर आपका ये सेटिंग इस तरह से बंद है तो आप इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल करेंगे। उसके बाद आपका मोबाइल फ़ोन लॉक होगा और आप double tap करेंगे, यानी कि दो बार टच करेंगे लगातार, तो आपका जो स्क्रीन होगा वो आपका ऑन हो जाएगा। तो इस तरह से आप ओप्पो के फ़ोन में double tap to turn on screen को सेटिंग को इनेबल कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।